नमस्कार ये सीधी तस्विरे वाइसो पानिपत पर आप लाइव देख रहे हैं आज 17 वाडों के लिए काउंटिंग जो है समालखा में चल ले हैं पुलिस प्रशाशन के पुक्ता प्रबंद किये गये हैं समालखा सरकारी स्कूल में यह इस स्कूल में जो है चल रही है काउंटिंग और पुलिस के पुक्ता प्रबंद है डियाइसपी मेरे साथ हैं डियाइसपी सर नमस्कार सर रूट आइवट किया हुए हाँ मिलकुल रूट बता दो पुब्लिक को क्या कैसे कहा कहा जाना है पुड़ के साथ से उत्वे और ऊपर चड़ जाएंगे शुरू होगे साथ हां काउंटिंग चलो पीसफुल है जी हां मिलकुल पीसफुल है और यह कुछ हिदायत दे रखी कि पिछे रहें आगे नाएं मिलकुल सो मेटर से पिछे रहेंगे पुब्लिक दोनों साइड में पुलिस के कितनी टीमें लगा रखे हैं सवाजी है चार इंस्पेक्टर दोस्तों करम चारी है तो रूट आइवट कर रखा है दीएसपी थे साथ में और आपको बता दें आज 17 वाड़ों के लिए काउंटिंग चल रही है और आठ चेर्मेन पद के जो मिद्वार थे उनके काउंटिंग यहां पर शुरू है अलाकि जो भरसिंग चोकर है वो मैदान चोड़ चुके हैं लेकिन को कि बारा बज़े के बाद उन्होंने अनौन्स किया था बारा बज़े से पहले काउंटिंग हो चुके थी पबलिक तक पहुंचते पहुंचते यह आवाज जो थी दो शोग कुछल है और जेजेपी समर्थित जिनका एसी का निशान था शोग गुपता और साथ में संजे बैनिवाल जिनका कुर्सी का निशान था इन तीनों में मुख्य मुकाबला जो है चरला है थोड़ी देर में रिजल्ट क्लियर होना शुरू हो जाएगा पहले राउंड का विदान सभा से आप यह सीधी तस्वीर हैं वाइसो पानीपत पर देख रहे हैं सुबह की यह तस्वीर हैं और आपको इधर से बता दें इधर फाइर प्रेट का इंतिजाम पुरी तरह का रखा हैं और यहां तक यह नजर जारी वहां पर भी जो कैंडिडेट के समर्थक प्रदीव कुमार बता रहे थे कैसे रूट किया गया है और लोगों को कहां कहां जाना है परिशानी नहीं इसके लिए उन्हें रूट की बात जो है कह दी है और आपको बता दें कि चौनतिस बूत जो है टोटल बनाए गए थे और सुबह 8 बजे कांटिंग शुरू होना हो होनी थी लेकिन थोड़ी देरी लग रही है और पहली राउंड का जो रिजल्ट है वह अभी तक सामने नहीं आया है वीडियो को साथ की साथ शेयर जूरू करें समालखा से आप ये सीधी तस्वीर जो हैं देख रहे हैं लगातार वाइसों पानिपत पर आपको बता दें कि कोशिश करेंगे ये देखिए पुलिस की तीमें जो हैं सकत इंतिजाम समालखा पुलिस की तरफ से भी किए गये हैं दो डीएसपी तैनात किए गये हैं किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो और दस बज़े तक तस्वीर क्लियर होना शुरू हो जाएगी विक किसे पान्ट आ कांटिंग होनी है गौर्वेंट मॉडल सीनिय स्कूर्ण है यह समालखा का यहां पर कांटिंग चल रही है और अंदर की थोड़ी सी तस्वीरें यहां से क्लियर करने की कोशिश करेंगे यहां पर पुलिस के पुक्ता प्रबंध है और जैसा कि समालखा से जिन लोगों ने बाहर जाना है या समालखा की साइड आना है अधर बाप्रा रोड पर उनके लिए रूट डाइवर्ट कर दिया गया है पुलिस की टीम में तैनात है और यहीं पर जो है थोड़ी देर में पहले राउंड का रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा तस्वीरों को साथ की साथ श समर्थकों ने भी उन्हें उल्टा सिधा कहा कि फॉस्प तीन साल चार साल तक मैनत करने के साथ उनके साथ उन्होंने एट टैम जो है मैदान चोड़ दिया अलागि सारा ठीक जो है पार्टी के ऊपर वो फोड रहा है कि पार्टी ने उनका साथ नहीं दिया और उनके जो सम पनी टिकट के मांग कर चुके हैं सबसे बाद में उन्होंने आप पर भरोस्टा जता आ और आप ने चेर्मेंन पद के उमिद्वार के टिकट जो है उने दिए दोनों ने एक दूसरे पर भरोस्टा जता आ अगे उदर संजेब एनिवाल पी जो हैं मजबूत परत्याशी समालखा से हैं और साथ में ही अशोग उचल जो बीजेपी के परत्याशी बनाए गए थे वो भी मजबूत स्थिती में समालखा में लग रहे हैं हलाकि जो जेजेपी के अशोग गुपत हैं वो थोड़े से लास काउंटिंग है वह यहां पर शुरू हो गई है पहले राउंड के काउंटिंग का रिजल्ट अपसे कोछी देर बाद यहां पर होंगा हो तो हम लोग दोबारा इस मामले में लाइव जुड़ेंगे तो फिलाल यह बता दें कि सम्वालखा के सरकारी स्कूल में काउंटिंग होना शुरू हो चुकी है पहले राउंड का रिजल्ट थोड़ी देर में आना शुरू हो जाएगा जैसे रिजल्ट आएगा तो हम लोग दोबारा लाई होंगे नमस्कार